नमस्कार साथियों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं horticulture MCQS. Horticulture MCQS का पार्ट टू। कल हमने इसका पार्ट वन डिस्कस किया था, तो आज इसका हम पार्ट टू लेकर आए हैं। तो उद्यान विज्ञान के बहुविकल्प प्रश्न उत्तर जो प्रतियोगिता परीक्षा होती है उनमें Horticulture या उद्यान विज्ञान पर जो भी प्रश्न आ चुके हैं उन्हीं प्रश्नों में से हम कुछ प्रश्न आपके लिए लेकर आए हैं। तो यहाँ जो हमने प्रश्न लिए हैं ये कहीं ना कहीं पिछली परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। तो पहला प्रश्न है हमारा, Vaishali Vadhu is variety of which vegetable. Vaishali Vadhu किस सब्जी की एक किस्म है? ऑप्शन ए है हमारा टोमेटो, ऑप्शन बी है हमारा ओनियन प्याज, ऑप्शन सी है हमारा ब्रिंजल बैंगन, या ऑप्शन डी है हमारा ओकरा भिंडी। तो वैशाली वधु किसकी किस्म है? तो वैशाली वधु ये ओकरा की किस्म है। किसकी किस्म है? तो वैशाली वधु ओकरा की किस्म है। अगर वैशाली की वधु की बात करें तो ये ओकरा की, और अगर केवल वैशाली पूछा जाए कि वैशाली किसकी किस्म है, अगर ऐसा पूछा जाए कि वैशाली किसकी किस्म है, वैशाली केवल अगर वैशाली पूछा जाए तो जो वैशाली है ये मटर की वेराइटी है। वैशाली किसकी है? ये मटर की वेराइटी। अगर वैशाली वधु आ जाए तो ये आएगा हमारा ओकरा की वेराइटी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, Nelumbo nucifera commonly known as. जो न्यूलम्बो न्यूसीफेरा को आम तौर पर किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है हमारा इंडियन लोटस, भारतीय कमल, ऑप्शन बी है अमेरिकन लोटस या अमेरिकी कमल, ऑप्शन सी है कैप्सिसियन लोटस या कैप्सिसियन कमल, या ऑप्शन डी है चाइनीज लोटस या चीनी कमल। तो जो न्यूलम्बो न्यूसीफेरा को आम तौर पर किस नाम से जाना जाता है? तो ये न्यूलम्बो न्यूसीफेरा किसका साइंटिफिक नेम है? तो ये साइंटिफिक नेम है हमारा इंडियन लोटस का। किसका? इंडियन लोटस का ये साइंटिफिक नेम है। और इसको और किस नाम से जाना जाता है? तो इसको इंडियन लोटस को लक्ष्मी कमल के या लक्ष्मी लोटस के नाम से भी जाना जाता है। लक्ष्मी लोटस के नाम से इसको जाना जाता है। सिंपल लोटस भी इसको कहा जाता है, सिंपली लोटस भी इसको कहा जाता है। और किस नाम से इसको जाना जाता है? तो इसको स्क्रेड लोटस, स्क्रेड लोटस भी इसको कहा जाता है। किस किस किसको? तो जो नीलम्बो न्यूसीफेरा है किसका जो बॉटनिकल नेम है तो वो इंडियन लोटस का नाम है। और इसको अन्य किन के नामों से जाना जाता है? तो लक्ष्मी लोटस, सिंपली लोटस और स्क्रेड लोटस के इसके नाम से इसको जाना जाता है। अब हम अगर अमेरिकन लोटस की बात करें तो इसका जो बॉटनिकल नेम है वो है न्यूलम्बो, क्या है अमेरिकन लोटस का बॉटनिकल नेम? तो न्यूलम्बो ल्यूटिया, न्यूलम्बो ल्यूटिया इसका बॉटनिकल नेम है। किसका? अमेरिकन लोटस का। और न्यूलम्बो न्यूसीफेरा की बात करें तो ये इंडियन लोटस का बॉटनिकल नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे।
कोहिर सफ़ेदा इज क्रॉस बिटवीन, जो गुआवा की जो वेराइटी है कोहिर सफ़ेदा, ये किसका क्रॉस है? कोहिर सफ़ेदा किसके बीच का क्रॉस है, जो कि एक गुआवा की वेराइटी। ऑप्शन ए है हमारा कोहिर इंटू इलाहाबादी सफ़ेदा, ऑप्शन बी है हमारा इलाहाबादी सफ़ेदा इंटू कोहिर, ऑप्शन सी है हमारा रेड फ्लैश इंटू कोहिर, या ऑप्शन डी है हमारा एल फोर्टी नाइन इंटू कोहिर। तो जो करेक्ट आंसर है कोहिर सफ़ेदा किसका क्रॉस है, तो कोहिर सफ़ेदा क्रॉस है कोहिर इंटू इलाहाबादी सफ़ेदा। हमारा जो ए आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट है, कोहिर इंटू इलाहाबादी सफ़ेदा का क्रॉस है कौन सा, कोहिर सफ़ेदा। एक होता है सफ़ेद जाम, अभी ये जो सफ़ेद जाम है ये इलाहाबादी सफ़ेदा और कोहिर का क्रॉस है, कौन सा सफ़ेद जाम, ये है सफ़ेद जाम। ये जो सफ़ेद जाम है ये क्रॉस है किसका, इलाहाबादी सफ़ेदा इंटू कोहिर का। एक आता है हिसार सफ़ेदा, और कौन सा हाइब्रिड है, एक आता है हिसार सफ़ेदा, हिसार सफ़ेदा। तो हिसार सफ़ेदा जो क्रॉस है, हिसार सफ़ेदा जो क्रॉस है ये है इलाहाबादी सफ़ेदा, इलाहाबादी सफ़ेदा और सीडलेस का, इलाहाबादी सफ़ेदा और सीडलेस का ये क्रॉस है, कौन सा, हिसार सफ़ेदा। एक आता है हिसार सुर्ख, हिसार सुर्ख, ये हिसार सुर्ख जो क्रॉस है ये किसका है, तो ये एप्पल कलर, ये क्रॉस है apple colour variety, apple colour into किसका है, बनारसी सुर्ख, बनारसी सुर्ख का ये क्रॉस है, कौन सा, हिसार सुर्ख। हिसार सुर्ख किसका क्रॉस है, तो एप्पल कलर और बनारसी सुर्ख का। अगर हिसार सफेदा की बात करें तो ये है इलाहाबादी सफेदा और सीडलेस का क्रॉस। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। Salt tolerant polyembryonic mango root stock, इनमें से कौन सा salt tolerant polyembryonic root stock है? नमक सहनशील बहुभ्रूणी आम का मूलवंत कौन सा है, इनमें से कौन सा है? नमक सहनशील कर सकते हैं या नमक सहिष्णु भी उसको कहा जा सकता है। ऑप्शन ए है हमारा विलाई कोलंबन, ऑप्शन बी है ओलूर, ऑप्शन सी है कुरुक्कन या ऑप्शन डी है चंद्रकरण। तो जो पॉलीएम्ब्रियोनिक रूट स्टॉक की बात करें तो ये सभी कौन से हैं, ये सभी पॉलीएम्ब्रियोनिक रूट स्टॉक ही है। यहाँ जो जितने भी दिए गए हैं विलाई कोलंबन, ओलूर, कुरुक्कन और चंद्रकरण, ये सारे क्या हैं, ये पॉलीएम्ब्रियोनिक रूट स्टॉक है। बाकी इनमें से कौन सा रूट स्टॉक ऐसा है जो, जो नमक या साल्ट टॉलरेंट होता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह है कुरुक्कन। कुरुक्कन क्या है, तो कुरुक्कन साल्ट टॉलरेंट रूट स्टॉक होता है। ओल्लूर जो है, जो ओल्लूर है ये है वेगरस रूट स्टॉक। कौन से प्रकार का ओल्लूर, तो ओल्लूर है वेगरस, ओल्लूर जो है वेगरस रूट स्टॉक होता है। विलाई कोलंबन की बात करें तो ये विलाई कोलंबन जो है इसका जो अल्फांजो इस पर ड्वार्फिंग अफेक्ट देता है, विलाई कोलंबन ड्वार्फिंग अफेक्ट देता है किस पे, अफेक्ट फॉर अल्फांजो।
ये अल्फांसो के लिए डॉर्फिंग इफेक्ट का जो काम करता है वो विलाई कोलंबन बात करता है। इसके सिवा कौन कौन सा पॉलीएम्ब्रियोनिक रूट स्टॉक है, तो वो है बप्पा कई, बप्पा कई, गोवा, नीलेश्वर ड्वार्फ, नीलेश्वर ड्वार्फ। ये भी क्या है, ये भी पॉलीएम्ब्रियोनिक रूट स्टॉक है किसके, मैंगो के। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, delay harvesting in radish में भी केस। डिले जो मूली की कटाई में देरी के कारण क्या हो सकता है। ऑप्शन ए है हमारा फोर्किंग, ऑप्शन बी है हमारा पीथीनेस, या ऑप्शन डी है डिफॉर्म रूट विकृत जड़े, या ऑप्शन जो डी है इंक्रीज पंजेंसी। तो अगर हम जो रेडिश की जो हार्वेस्टिंग अगर डिले करते हैं तो क्या हो जाता है, तो जो करेक्ट आंसर है वो है डिले हार्वेस्टिंग के कारण, डिले हार्वेस्टिंग के कारण क्या हो जाता है, पीथीनेस। पीथीनेस बोल सकते हैं उसको, होलो हार्ट भी, होलो स्टेम, होलो रूट भी कहा जाता है। पीथीनेस को क्या कहा जाता है, होलो रूट भी कहा जाता है, होलो रूट भी इसको कहा जाता है। होलो रूट या उसमें पीथीनेस हो जाता है किसके कारण से, डिले हार्वेस्टिंग के कारण। अब जो फोर्किंग है वो किसके कारण से होता है, तो जो फोर्किंग होता है वो होता है हेवी, हेवी और कॉम्पैक्ट सॉइल के कारण। कॉम्पैक्ट सॉइल के कारण क्या होता है, उसमें फोर्किंग हो जाती है। और, और क्या कारण हो सकता है फोर्किंग का, तो वो हो जाता है एक्सेस, एक्सेसिव इरिगेशन, एक्सेसिव इरिगेशन, वो भी कब, during root growth, during root growth. अगर रूट ग्रोथ के टाइम अगर उसको ज़्यादा इरिगेशन दिया जाता है तो भी वो फोर्किंग हो सकता है, या क्या है हेवी और कॉम्पैक्ट अगर सोइल है तो वो फोर्किंग हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, wart disease of potato is caused by. जो आलू का मस्सा रोग है वो किसके कारण से होता है, आलू का मस्सा रोग या वार्ट डिसीज किसके कारण से होता है। ऑप्शन ए है हमारा फंगस कवक, ऑप्शन बी है बैक्टीरिया जीवाणु, ऑप्शन सी है वायरस विषाणु, या ऑप्शन डी है माइकोप्लाज्मा। तो जो आलू का जो वार्ट होता है, आलू का वार्ट, पोटैटो वार्ट, वो होता है फंगस कवक के कारण। किसके कारण से होता है, कवक फंगस के कारण। और उस कवक का नाम क्या है, तो उसका जो कवक का नाम है वो है नाम है सिंचिट्रियम, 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 सिंचिटीरियम एंडोबायोटिकम। क्या है, सिंचिटीरियम एंडोबायोटिकम।
सिंचिटीरियम एंडोबायोटिकम नाम का जो फंगस है उसी के कारण क्या है, पोटैटो का वार्ट रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। Pea is packed in, pea is packed in, जो मटर है उसको किस प्रकार के डिब्बों में पैक किया जाता है? ऑप्शन ए है एसिड रेसिस्टेंट कैन, एसिड प्रतिरोधी डिब्बे। ऑप्शन बी है सल्फर रेसिस्टेंट कैन, सल्फर प्रतिरोधी डिब्बे। ऑप्शन डी है प्लेन कैन, सादे डिब्बे। या ऑप्शन जो डी है हमारा लिक्विड या लाख के डिब्बे। तो कौन से प्रकार के डिब्बों में जो मटर है उसको प्रिजर्व किया जाता है या पैक किया जाता है? तो जो करेक्ट आंसर है वो है हमारा sulphur resistant, sulphur resistant can. Sulphur resistant can में ही मटर को स्टोर किया जाता है या पैक किया जाता है। और किन किन को पैक किया जाता है सल्फर रेसिस्टेंट में? तो जो भी नॉन एसिडिक, जो non acidic, non acidic type के जो फ्रू, जो प्रोडक्ट होते हैं, नॉन एसिडिक टाइप के जो प्रोडक्ट होते हैं, जैसे कि आपका हुआ कॉर्न, पी और जो बीन्स होती हैं, उनको किस में स्टोर किया जाता है? तो उनको स्टोर किया जाता है आपके सल्फर रेसिस्टेंट केन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। Which country is the origin of cucumber? जो खीरा है उसका उद्भव स्थान कौन सा देश है? ऑप्शन ए है अफ्रीका, ऑप्शन बी है मैक्सिको, ऑप्शन सी है इंडिया या ऑप्शन डी है चाइना। तो जो कुकुम्बर है उसका जो सेंटर ऑफ ओरिजिन है या ओरिजिन, ओरिजिन सेंटर है वो है भारत। खीरा का उद्भव स्थान या उत्पत्ति स्थान कौन सा है? भारत। अगर इसके बॉटनिकल नेम की बात की जाए कुकुम्बर के बॉटनिकल नेम की, तो इसका जो बॉटनिकल नेम है वो है क्यूक्यूमिस सटाइवस। क्यूक्यूमिस सटाइवस इसका बॉटनिकल नेम है क्यूक्यूमिस सटाइवस। फैमिली की बात करें तो फैमिली इसकी, फैमिली है इसकी कौन सी? क्रूसीफेरी, क्रूसीफेरी, क्रूसीफेरी यानी कुकरबिटेसी, सॉरी, जो इसकी जो फैमिली है वो है कुकरबिटेसी। कुकरबिटेसी परिवार का ये सदस्य है कौन सा? कुकुम्बर। और अगर क्रोमोसोम नंबर की बात करें, क्रोमोसोम नंबर टू एन बराबर होता है इसका फोर्टीन, टू एन बराबर फोर्टीन क्रोमोसोम नंबर होता है। और इसमें साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी पाई जाती है। कुकुम्बर में कौन से प्रकार की मेल स्टेरिलिटी पाई जाती है? तो कुकुम्बर में साइटोप्लाज्मिक, साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी, स्टेरिलिटी observe in cucumber. Cucumber में साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, browning of cauliflower is due to. फूल गोभी के भूरेपन का कारण क्या है? ऑप्शन ए है बोरॉन डिफिशियंसी, बोरॉन की कमी। ऑप्शन बी है जिंक डिफिशियंसी, जस्ता की कमी। ऑप्शन सी है मोलिब्डेनम डिफिशियंसी या मोलिब्डेनम की कमी। ऑप्शन डी है कॉपर डिफिशियंसी, तांबे की कमी। तो फूल गोभी में जो ब्राउनिंग का कारण होता है वो होता है बोरॉन डिफिशियंसी। उसमें जो ब्राउनिंग होती है फूल गोभी में या कॉलीफ्लावर में वो बोरॉन डिफिशियंसी के कारण से होती है। और जो, जो मोलिब्डेनम डिफिशियंसी के कारण उसमें क्या होता है, तो मोलिब्डेनम डिफिशियंसी के कारण उसमें व्हिपटेल रोग होता है। कौन सा? व्हिपटेल रोग। व्हिपटेल रोग किसके कारण से होता है? तो व्हिपटेल रोग होता है मोलिब्डेनम डिफिशियंसी के कारण। कौन सा? व्हिपटेल। व्हिपटेल होता है मोलिब्डेनम डिफिशियंसी के कारण। और जो, अ, भूरापन या ब्राउनिंग होती है वो किसके कारण से होती है? तो वो होती है बोरॉन डिफिशियंसी के कारण। अगर बटूनिंग की बात करें, फूल गोभी की बटूनिंग या बटनिंग, जो बटनिंग होती है, बटनिंग ये होती है नाइट्रोजन डिफिशियंसी से। किसके? नाइट्रोजन डेफिशिएंसी के कारण उसमें क्या होती है? बटनिंग होती है। ठीक है, होलो स्टेम की बात करें तो होलो स्टेम होता है, होलो स्टेम होता है कॉलीफ्लावर का, वो होता है एक्सेसिव, एक्सेसिव नाइट्रोजन के कारण। ठीक है, और अगर क्लोरोसिस की बात करें, क्लोरोसिस, अगर क्लोरोसिस की बात करें, फूलगोभी में क्लोरोसिस की बात करें, क्लोरो, एक सेकेंड, फूलगोभी में अगर क्लोरोसिस की बात करें, क्लोरोसिस, तो ये होता है मैग्नीशियम डिफिशियंसी के कारण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा seed, the seed rate of tomato. Tomato की सीड रेट कितनी होती है? टमाटर की बीज दर कितनी है ग्राम प्रति हेक्टेयर में? ग्राम प्रति हेक्टेयर में टमाटर की बीज दर कितनी होती है? ऑप्शन ए है हमारा 100 से 200 ग्राम, ऑप्शन बी है हमारा 200 से 300 ग्राम, ऑप्शन सी है 300 से 400 ग्राम और ऑप्शन डी है हमारा 400 से 500 ग्राम। तो जो करेक्ट आंसर है वो है टोमेटो की जो जनरली सीड रेट होती है वो होती है 400 से 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर। 400 से 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर होती है जनरली सीड। अगर हाइब्रिड टोमेटो की बात करें, हाइब्रिड टोमेटो की अगर बात करेंगे तो हाइब्रिड टोमेटो की जो सीड रेट होती है, हाइब्रिड टोमेटो की जो सीड रेट होती है वो होती है 100 से 150 ग्राम पर हेक्टेयर या 125 से 175 ग्राम पर हेक्टेयर। कहीं कहीं 100 से 150 ग्राम दिया गया और कहीं कहीं दिया गया 125 से 125 से 175 ग्राम। तो जो करेक्ट आंसर है वो हमारा 400 से 500 ग्राम पर हेक्टेयर टोमेटो की सीड रेट होती है। और हाइब्रिड टोमेटो की बात करें तो 100 से 150 ग्राम जो सीड रेट है वो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पायरेथ्रिन इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम। जो पायरेथ्रिन है वो किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है या किससे निकाला जाता है? ऑप्शन ए है leaves of Nicotiana tabacum, Nicotiana tabacum की पत्तियों से। ऑप्शन बी है हमारा flower of Nicotiana tabacum. Option C है हमारा स्टेम ऑफ क्राइजेंथेम, गुलदाउदी के तनों से, या ऑप्शन डी है हमारा फ्लावर पेटल ऑफ क्राइजेंथेम, गुलदाउदी के पुष्प की पंखुड़ियों से। तो जो करेक्ट आंसर है वो है गुलदाउदी की पंखुड़ियों से या जो फ्लावर पेटल्स है उनसे ही जो पायरेथ्रिन है उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है? तो क्राइजेंथेम की पुष्प पंखुड़ी या फ्लावर पेटल से जो पायरेथ्रिन है उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, first prize is variety of. First prize किसकी प्रजाति है? ऑप्शन ए है हमारा बोगनवेलिया, ऑप्शन बी है रोज गुलाब की, ऑप्शन सी है डहेलिया, या ऑप्शन डी है क्राइजेंथेम गुलदाउदी की। जो फर्स्ट प्राइज वेराइटी है ये किसकी वेराइटी है? तो फर्स्ट प्राइज वेराइटी है रोज की। और रोज में भी जो हाइब्रिड टी रोज है उसकी हाइब्रिड टी रोज की ये वेराइटी, हाइब्रिड टी रोज की ये वेराइटी कौन कौन सी? एक तो फर्स्ट प्राइज, फर्स्ट प्राइज और फर्स्ट प्राइज और कौन सी है? सुपर स्टार, सुपर स्टार। ये दोनों कौन सी है? तो ये फोरेजियन वेराइटी, फोरेजियन ये वेराइटी है कौन कौन सी? फर्स्ट प्राइज और सुपर स्टार। अगर इंडिजिनस वेराइटी की बात करें, इंडिया की variety, Indian variety, Indian variety की बात करें, इंडियन वेराइटी की कौन से जो टी रोज है उसकी हाइब्रिड टी रोज की, तो वो है पूर्णिमा, पूर्णिमा, प्रियदर्शनी, प्रियदर्शनी, अभय और पूसा सोनिया। ये भी किसकी है? हाइब्रिड टी रोज की ही वेराइटी है। ये दोनों क्या है? फॉरेजन वेराइटी है और ये इंडियन वेराइटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। Lal Bagh garden is located at, जो लाल बाग गार्डन है वो कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन ए है हमारा दिल्ली, ऑप्शन बी है हमारा कोलकाता, ऑप्शन सी है बेंगलोर, या ऑप्शन डी है पुणे। तो जो लाल बाग कहाँ स्थित है? तो लाल बाग जो स्थित है ये स्थित है कहाँ? बेंगलोर में स्थित है। और इसको किसने बनवाया था? तो ये बनवाया गया था हैदर अली, हैदर अली और उसके पुत्र टीपू सुल्तान के द्वारा। इसके द्वारा, टीपू सुल्तान के द्वारा बनवाया गया था। कौन सा? लालबाग गार्डन। और कब बना था? तो लगभग सत्रह सौ, सत्रह सौ और अठारहवीं शताब्दी के दौरान बना था। और इसका जो मेन फीचर है वो क्या है? लार्ज ग्लास हाउस। इसका जो मेन फीचर है वो है लार्ज ग्लास हाउस, इसका मेन फीचर है जो मेन अट्रैक्शन का काम करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा the pH of good jelly. जो अच्छी जेली है या उत्तम जेली है उसका पीएच कितना होना चाहिए या कितना होता है? ऑप्शन ए है हमारा 3.0, ऑप्शन बी है हमारा 3.2, ऑप्शन सी है 3.4 या ऑप्शन डी है 3.6। तो जो गुड जेली है या उत्तम जेली है उसका जो पीएच होता है वो होता है 3.2। या अगर रेंज की बात करें तो 3.1 से 3.33 जो पीएच होना चाहिए अच्छी जेली का। और अगर टीएसएस की बात करें तो अच्छी जेली का जो टीएसएस होता है वो 65% होना चाहिए। ठीक है, जेली की कंडीशन ये हो गई कि जेली का पीएच की बात करें तो जेली का पीएच होना चाहिए 3.1 से 3.3 और अगर टीएसएस की बात करें तो 65। और अगर जेम की बात करें हम जेम में, तो जेम का जो टीएसएस होता है, टीएसएस वो होता है 68.5%। और अगर पीएच की बात करें जेम के, तो जेम का जो पीएच होता है वो होता है 3.5 के आसपास, 3.5 से 3.7 के आसपास होता है। और कहीं-कहीं इसको लगभग 3 भी बता दिया जाता है किसी-किसी बुक में। अगला प्रश्न आता है storing fruit and vegetable in polybags prolong the shelf life is due to. फल एवं सब्जी के पॉलीथीन की थैली में भंडारण से फल एवं सब्जी की भंडारण क्षमता बढ़ जाती है। किस कारण से बढ़ जाती है? ऑप्शन ए है हमारा increase in CO2 content, carbon dioxide की मात्रा बढ़ने के कारण। ऑप्शन बी है हमारा reducing in rate of respiration, श्वसन दर घटने के कारण। ऑप्शन सी है हमारा इंक्रीज इन ह्यूमिडिटी, आर्द्रता बढ़ने के कारण। या ऑप्शन डी है ऑल ऑफ द एबो। तो इसका जो करेक्ट आंसर है कि जो फल एवं सब्जी है उनको पॉलीथीन बैग में भंडारण करने से उनकी भंडारण क्षमता बढ़ जाती है, तो उसका कारण ये सभी कारण होते हैं, क्योंकि वहाँ कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा भी बढ़ जाती है, श्वसन दर घट जाती है और आर्द्रता बढ़ जाती है, जिससे उनकी जो सेल्फ लाइफ है वो काफ़ी लंबी हो जाती है और ज़्यादा समय तक वो ताज़ा बने रहते हैं। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।